अमेरिका पर अटाक के मूट में है तानाशा जी हाँ अमेरिका पर मंडरा रहा है सबसे बड़ा खत्रा ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि एक तो अमेरिका ने खुद ही अपने सबसे बड़े नौसेनिका डे और उसके आसपास सुरक्षा बढ़ाने की तयारी तेस कर दी है तो दूसरी तरफ है उत्तर कोरिया की वो धमकी जिसमें उसने अमेरिका को तबहा करने की बात कही थी तो कुल मिलाकर अमेरिका पर उत्तर कोरिया की मिसाईल के खत्रे का साया है और अगर उत्तर कोरिया ने अमेरिका को निशाना बनाया तो क्या हो सकता है आईए देखते है एक बार फिर हो सकती है वैसी ही विनाश लीला एक बार फिर समंदर में उठ सकता है तबाही का दूफा टूप सकते हैं पीसियों जंगी जहाद जंग के साजों सामान का हो सकता है वहारी नुक्साद महा जंग का शिकार हो सकती है हजारों जिंद्गियां अमरीका के हवाई का परल हार्बर एक बार फिर बन सकता है कबरिस्तान क्योंकि 75 साल बाद अब अमरीका को एक बार फिर लग सकता है सबसे बड़ा जटका एक बार फिर एक बड़ी जंग में जोंकी जा सकती है दुनिया क्योंकि संकीताना शाह के मूड का कोई भरोसा नहीं अपनी संक के चलते वो ताना शाह वही कर सकता है जो 1941 में जापान ने किया था बलकि जापानियों से दो कदम आगे बढ़ सकता है ताना शाह अपनी ताकत की नुमाईश करने और अमरिका को नीचा दिखाने के लिए किम जॉंग उन दुनिया को दिखा सकता है परल हाबर डुग क्योंकि अमरिका पर अटैक के मूर में है ताना शाह तो ऐसा लग रहा है कि अमेरिका का परल हारबर एक बार फिर निशाने पर है और इस बार जापान नहीं उत्तर कोरिया परल हारबर पर हमला कर सकता है लेकिन क्या ये मुम्किन है कि अमेरिका के पर्ल हारबर को उत्तर कोरिया निशाना बना ही दे उत्तर कोरिया के संकी तानाशा की मंच्छा को देखते हुए कई सवाल उठ रहे हैं देखते हैं अमेरिका पर खत्रा कितना बड़ा है करते हैं इसकी परताल बेलगाम हो गया है सन की तानाशा अपनी सनक में मधोश हो गया है किम जोंगुन अपने नापाक रादों को परवान चुड़ाने के लिए हर जुगत में जुटा है उत्तर कोरिया का शासक दुनिया के सबसे ताकतवर्क मुल्क को नाकोचने चबवाने के मन्शा पूरी करने के लिए कुछ भी कर गुजरने को तयार है वो और उसके जो इरादे हैं वो बेहद खतरनाक है पिछले दिनों अपने मिसाइल लॉंच के बाद किम जोंगुन ने वाइट सूट पहन कर अपने जनरल्स के साथ जोरदार पार्टी की इसमें जाहिर हो गया कि वो अब अपने एरादों को परवान चड़ाने के लिए और आगे बढ़ना चाहता है किम जोंगुन अब वही गलती करने की तैयारी में है जो 75-76 साल पहले जापान ने की थी इस साल के शुरुआत से ही ये खबरे जोर पकड़ रही है कि किम जोंगुन ना सर्फ अमेरिका पर हमला करना चाहता है बलकि वो अमेरिका के सबसे अहम नेवल बेस परल हरबर को ही निशाना बनाना चाहता है और सब ही जानते हैं कि परल हरबर पर 7 दिसंबर 1941 को जापान ने जो हमला किया था उसके बार क्या हुआ था तो फिर क्या वही विनाश लीला दोहरानी की तैयारी में है उत्तरकोरिया इस सवाल का जवाब भी मिलेगा लेकिन आपको पहले बता दें कि परल हरबर अमेरिका के लिए क्यों खास है पर्ल हर्बर हवाई द्वीप में अमेरिका का सबसे बड़ा नौसानीक अड़ा है यहां अमेरिका के पैसिफिक नेवल हेटकॉाटर भी है यहां सैक्डो जहाज और एक हजार से जादा विमान हमेशा रहते हैं 3,88,000 अमेरिकी फोजियों का भी यहां ड़ा है दिसंबर 1941 में जापानी हमले में यहां करीब 2500 सैनिक मारे गए थे पर्ल हर्बर हमले के बाद अमेरिका दूसरे विश्विद में शामिल हो गया पर्ल हर्बर अमेरिका के हवाई धीप से बेहत करीब इस्थत है और हवाई धीप उत्तर-कूरिया के लिए बेहद अहम है क्योंकि ये अन्य अमेरिके लागों के मकाबले उत्तर-कूरिया के सबसे ज़्यादा करीब पड़ता है और अमेरिका का प्रमुक सामरिक केंद्र है हवाई में अमेरिका के बैलेस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम की सबसे महत्वपूर्ण टेस्ट फैसिलिटी है अमेरिके मिसाइल डिफेंस अजिंसी ने हवाई में कई मिसाइलों और इंटरसेप्टर्स के सफल पर इक्षड किया है पुल मिला करके हैं तो अमेरिका का हवाई द्वीप और उससे सटा परल हर्बर उत्तर कुरिया के निशाने पर है क्योंकि उत्तर कुरिया का शासक किम जोगुन लगातार लंबी दूरी तक मार करने वाली ICBM यानी Intercontinental Ballistic Missile बनाने की कोशिश कर रहा है और अगर वो अपनी कोशिश में काम्याब हो गया तो अमेरिका से अपना बैर मिटाने के लिए वो सीधा अमेरिका के उसी अड़े पर हमला कर सकता है जहां अमेरिका को सबसे ज़्यादा नुक्सान हो और वो अड़ा तो बेशक हवाई का परल हर्बर ही है जिसे तबाह करके अमेरिका की कमर तोड़ी जा सकती है हलाकि आपको बता दें कि उत्तर कोरिया के ताना शाह की अमेरिका के परल हर्बर को निशाना बनाने की मंशा अभी दूर की कोड़े ही लग रही है क्योंकि परल हर बार उत्तर कोरिया से 4600 मिल दूर है और उत्तर कोरिया के पास अभी हद से हद 2800 मिल तक मार करने के एक शमता वाली मिसाइल है जिसका सबसे करीबी निशाना पूर्वी एशिया में गौाम का अमेरिकी फौजी अड़ा ही हो सकता है तो साफ है कि परल हर बार तक मार करने के लिए उत्तर कोरिया को अभी और मेहनत करनी होगी वैसे जानकारों की माने तो उत्तर कोरिया सबसे पहले अपने सबसे करीबी दक्षिल कोरिया को ही निशाना बनाना चाहेगा जहां 28,000 अमेरिकी सेनिकों का अड़ा है इसके अलावा तक्षिल कोरिया के दाएगू पर भी वो मिसाइल हमला कर सकता है जहां अमेरिका ने थाड मिसाइल डिफेंस सिस्टम लगा रखा है वहीं जापान में ओकी नवा का अमेरिकी बेज भी उत्तर कोरिया के निशाने पर हो सकता है जहां 27,000 अमेरिकी सेनिक हैं इसके अलावा तक्षिल कोरिया और जापानी अलागों में स्थित कई और अमेरिकी अड़ों को भी उत्तर कोरिया से बेहद खत्रा है तो ताना शाय आटायक के मूड में है और अमेरिका के लिए किसी ना किसी तरीके से खत्रा बेहत बड़ा है अब आपको बताते हैं अगर उत्तर कोरिया ने अमेरिका के परल हारबर और हवाई दूई पर मिसाइल हमला कर ही दिया तो क्या होगा कैसे अपना बचाफ करेगा अमेरिका जाहिर है अमेरिका भी कच्चा खिलाडी नहीं है जो उत्तर कोरिया की धंकी को हलके में ले ले वो भी अपनी तयारी कर रहा है और किस तरह वो बचाफ की तयारी में जुटा है ये भी आपको दिखाते हैं भले ही परल हर्बर अभी उत्तर कुरिया की पहुँच से दूर है लेकिन अमेरिका सतर्ख है और घबराया हुआ भी है दूसरे विश्वयुद्ध में जापान ने हवाई में परल हर्बर को निशाना बनाया था डर है कि इस बार जंग छड़ी तो उत्तर कोरिया परल हर्बर पर परमाडू हमला कर सकता है तो अमेरिका ने अब पूर्व राष्ट पती रोनाल्ड रीगन के स्टार वार्स प्लान की तरज पर उत्तर कोरिया से निपटने का फैसला किया है उत्तर कोरिया की और से खत्रे को देखते हुए अमेरिका ने अब ICBM इंटरसेप्टर के टेस्ट का एलान किया है ताके उत्तर कोरिया की और से आ रही मिसाइल को बीच महीं मार गिराया जा सके इस टेस्ट के तहट मार्शल आईलैंड से एक मिसाइल लाँच की जाएगी और कलिफोर्मिया से इंटरसेप्टर छोड़ा जाएगा ये पहला मौका है जब अमेरिका ICBM को रोकने के लिए टेस्ट करने जा रहा है इससे पहले 1999 से 2014 तक अमेरिका ICBM के 17 टेस्ट कर चुका है 2014 में ऐसा एक टेस्ट काम्याब रहा था जबकि उसके बाद 3 टेस्ट नाकाम हो गए जानकारों का मानना है कि उत्तर कोरिया की और से छोड़ी गई बैलिस्टिक मिसाइल को हवाई पहुँचकर तबाही मचाने में महस 20 से 25 मिनटी लगेंगे उत्तर कोरिया की मंशा को भाबते हुए अमेरिका के हवाई में सर्वाईवल पैन का काम शुरू कर दिया गया है अमेरिका ने हवाई में मैसाइल डिफेंस सिस्टम मजबूत करने की तैयारी शुरू करती है अलाके में अमर्जंसी जैसे हालास से निपटने के लिए भी इंतजाम किये जा रहे हैं ताकि जरूरत पढ़ने पर पानी और जरूरी सामानों की कमी ना पढ़े यही नहीं हमले की स्थिती में लोगों के छिपने के लिए भी बहतर शल्टर तैयार करने की जरूरत महसूस की गई है साथ ही सारवजनिक जगहों और स्कूलों जैसी जगहों पर सुरक्षा ट्रिल और लोगों को खत्रे से बचाने के लिए जागरूप करने के इंतजाम किये जाएंगे साफ बात है अमेरिका किम जोंगुन के इरादों को हलके में नहीं ले रहा और ये तैमान रहा है कि उत्तर कोरिया उस पर हमला करेगा ही करेगा और ऐसा हुआ तो अमेरिका भचेगा कैसे अब इसकी तैयारी हो रही है हाल ही में एक बार फिर अमेरिका और उत्तर कोरिया के बीच तनातनी बढ़ गई है वजह है उत्तर कोरिया का एक और मिसाइल टेस्ट भले ही उत्तर कोरिया की ताजा मिसाइल की ताकत उतनी नहीं है कि वो अमेरिका तक मार कर सके लेकिन उत्तर कोरिया ने ये तो कही डाला ह कि वो तब तक मिसाइल टेस्ट करता रहेगा जब तक अमेरिका उसकी जद में नहीं आ जाए जिहां किम जोंग उन है की मानता ही नहीं क्योंकि किम जोंग उनको मिसाइल पसंद है मिसाइल है किम जोंग के हाथ का खिलोना जिसे देख कर किम चाहता है अमेरिका को धंकाना अपने अडियर रवये पर बरकरार है उत्तर कोरिया का शासक किम जोंग उन एक तरफ अमेरिका के राश्टपती डॉनल्ड ट्रम्प उत्तर कोरिया को सबक सिखाने की तैयारी का दम भरते हैं तो उत्तर कोरिया का शासक किम जोंग उनसे दो कदम आगे बढ़कर अपनी नई नई मिसाइलों का टेस्ट करता है अमेरिका के राश्टपती डॉनल्ड ट्रम्प जब सेक्डो अरब डॉनल्ड का सौधा करने और इसलामी देशों के बीच अपनी छवी बदल ले साउधी अरब के दोरे पर थे उसी दोरान उत्तर कोरिया ने एक और मिसाइल टेस्ट कर सब को सकते में डाल दिया ये नया मिसाइल टेस्ट 21 मई को फुकचांग इलाके के पास किया गया उत्तर कोरिया के मताबिक मिसाइल 506 किलोमीटर की उचाई तक गई और उसने 500 किलोमीटर का सफर तैट किया अमेरिकी सेना के मिसाइल जापान साधर में जागी इस मिसाइल को पुकुसांग चू नाम दिया गया है अपने नए मिसाइल टेस्ट से गदगद है किम जोंगोर नए मिसाइल की काम्यावी का जश्णू बना रहा है किम जोंग उत्तर कोरिया ने अपनी ताजा तरीम मिसाइल टेस्ट को ना सिर्फ कामियाब बताया बलकि ये भी साप कर दिया कि ये मिसाइल फौजी इस्तमाल के लिए तैयार है और यहीं नहीं बताया जा रहा है कि उत्तर कोरिया के शासक किम जोंग उनने इन मिसाइलों को बड़े पैमाने पर बनाने का फर्मान भी जारी कर दिया है जाहिर है, अमेरिका और उसके मित्र देश तक्षन कोरिया के लिए उत्तर कोरिया का इरवय्या बेहत परेशान करने वाला है क्योंकि अमेरिका चाहे कितनी भी थमक्या दे, उत्तर कोरिया तो मिसाइल टेस्ट रोपने का नाम ही नहीं ले रहा पुग कोसांग टू मिसाइल का टेस्ट उत्तर कोरिया का इस साल का आठवा मिसाइल टेस्ट है इससे ठीक पहले 14 माई को भी उत्तर कोरिया ने मिसाइल का टेस्ट किया था जिसका रेंज करीब 800 किलोमीटर था उत्तर कोरिया ने 14 मई को intermediate range की ballistic missile का उत्तर प्योगान के कोसांग में टेस्ट किया जो 700 किलोमीटर की इरात्रा करके रूस के पास समुतर में जाकर किरी उत्तर कोरिया ने 29 अप्रेल को पकचांग इलाके में ballistic missile का टेस्ट किया जो नाकाम रहा था भले ही 21 मई को टेस्ट किये गए missile की ताकत पहले की missile के मुकाबले कम थी लेकिन ये कता ही नहीं माना जा सकता कि उत्तर कोरिया किसी भी रूप में कमजोर है क्योंकि तमाम अंदराश्ट्रिया पाबंतियों को ठेंगा दिखाते हुए वो ऐसी missile टेस्ट करने का भी दावा कर चुका है जो परमानू हथियार ले जा सकते हैं और किम जोंग उन्तो अमेरिका को ये भी धमकी दे चुका है कि मौका पड़ा तो वो ऐटमी जंग से भी पीछे हटने वाला नहीं आपको बता दे उत्तर कोरिया ने अमेरिका के राष्टपती डॉनल्ड ट्रम पर उसके आसपास जंगी जहाज भेच कर उकसावे की कारवाई का आरोप नगाते हुए कहा था कि वो ऐटमी हमलों का भी पलतबार करने की ताकत रखता है और जरुवत पड़ेगी तो एटमी हत्यारों के स्तमाल से वो परहेज नहीं करेगा सवाल ये कि अमेरिका और उत्तर कोरिया इन दोनों में जंग का आदाज करेगा कौन अमेरिका तो सयोगत राष्ट के जरिये एक बार फिर उत्तर कोरिया को प्रतिबंदों के दारेवे बानने की कोशिश में है और साथ ही अपनी कूटनितिक चालों और ताकत की नुमाईश करके भी उसे घेडने की जुगत नहीं जब कि किंग जोंग उन कब कौन सी चाल चलेगा इसका अंदाजा शायद किसी को नहीं इससे पहले 14 मैं को भी किंग जोंग ने मिसाइल टेस्ट किया था तब ही इसाफ हो गया था कि अब अमेरिका इसका जवाब देगा उसी टेस्ट के बाद डॉनल्ड ट्रम्प ने अपने सबसे ताकतवर जंगी जहाज को कोरियाई समंदर में उतार दिया जाहिर है किंग के मिसाइल टेस्ट से इलाके में घमासान की हलचल तेज हो गई है उत्तर कोरिया का सनकी ताना शहा किम जोंगुन जिसकी सनक से पूरी दुनिया हैरान है अब तक तो किम जोंगुन केवल अपने पडोसियों दक्षण कूरिया और जापान को ही धमकाता था लेकिन अब उसने ले लिया है सीधे सीधे अमेरिक की राष्ट पती डॉनल्ड ट्रम्प से पंगा वो ट्रम्प जो अपने कड़े रवईये के लिए जाने जाते हैं डॉनल्ड ट्रम्प का गुस्ता अगर उबाल पर आ जाए तो वो कड़े से कड़ा फैसला लेने में भी पीछे नहीं रहते एक तरफ सन की ताना शह तो दूसरी तरफ दुनिया का सबसे ताकतवर राष्ट पती ऐसे में दुनिया एक बार फिर जंग के मुहाने पर खड़ी हो गई है एक तरफ है किम का कुरूद और दूसरी तरफ है क्रम्प का गुस्ता अमेरिका और उत्तरकोरिया के बीच तनातनी इसकदर बढ़ गई है कि कभी भी जंग छिड़ सकती है इस तनातनी के पीछे बड़ी वज़ा है अमेरिका का दक्षल कोरिया से बढ़ता याराना अमेरिका साउथ कोरिया के साथ मिलकर उत्तर कोरिया की सीमा पर सैन्य अभ्यास करता रहा है उत्तर कोरिया को ये यो धब्यास अपने खिलाफ साज़िश लगती है इस अभ्यास को वो धमकी की तरहा लेता है उसने अमेरिका को कई बार चेतावनी भी दी है लेकिन अमेरिका पीछे हटने को तैयार नहीं है अमेरिका के बढ़ते दबाव का जवाब देने के लिए 14 मै को ही किम जोंग ने मीडियम रेंज की जमीन से जमीन पर मार करने वाली इंटर कॉंटिनेंटल मिसाइल का परिक्षण कर डाला उत्तर कॉरिया की इस नई मिसाइल का नाम वो सौंग बारा है ये मिसाइल साले 4000 किलो मीटर तक की दूरी तै कर सकती है ये उत्तर कॉरिया की सबसे लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल है ये मिसाइल परमानू हत्यार ले जाने में भी सक्षम है दौनल्ड टॉंप की धमकी को नजर अंदाज कर किम जोंग उन्ने मिसाल का टेस्ट कर लिया है इतना ही नहीं इस टेस्ट के बाद किम जोंग ने साफ कर दिया तो उसके निशाने पर अब सीधे-सीधे अमेरिका है अमेरिका किसी गलत फहमी में न रहे अब वो सीधे सीधे हमारे निशाने पर है अमेरिका छोटे छोटे देशों को धमकाता रहता है इसलिए हमें पर्माण हत्यार बनाने की जरूरत पड़ी साफ है कि उत्तर कोरिया का ये सन की ताना शाहा टॉनल्ड ट्रम्प की धमकी से डरने वाला नहीं है उसकी हध्यारों की सनक भी रुकने वाली नहीं है विशेशग्यों के मताबिक अब इस टेस्ट के बाद लंबी दूरी की बैलेस्टिक मिसाइल बनाने का रास्ता भी किम जोंगुन ने साफ कर लिया है जाहिर है किम जोंगुन के सरवये से डॉनल्ड ट्रम्प का गुस्सा भी सातवे आसमान पर पहुंच गया है दुनिया के सबसे ताकतवर देश को अपनी नापरमानी पसंद नहीं है ऐसे में अब उसने भी अपना जंगी बेड़ा समंदर में उतार दिया है कोरियाई प्राइदरीट में हलचल बेहत तेज है दोनों देशों का रुख देखकर ऐसा लग रहा है कि जंग अब बेहत करीब है क्योंकि ना तो किम जोंगुन किसी सूरत में मानने को तयार है और ना ही डॉनल्ड ट्रम्प उत्तर कोरिया को बख्षने के मूर में है उत्तर कोरिया को लेकर दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है कई देश अमेरिका के साथ खड़े हैं तो कुछ उत्तर कोरिया के साथ भले ही खुल कर ना हो लेकिन जंग के हालात में उसका साथ दे सकते हैं ऐसे में विश्वयुद्ध के आशंका से इंकार नहीं किया जा सकता है। किम जोंगुन का करूद और ट्रम्प का गुस्सा दुनिया को विश्वयुद्ध के मुहाने पर ले आया है।